Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एम्स के BSc nursing, BSc nursing post basic और पैरामेडिकल कोर्स के लिए basic registration स्टार्ट हो चुके हैं। इस Video में मैं आपको इसके basic registration के बारे में बताऊंगा। नेक्स्ट Video में seat matrix, tuition fees, qualification और एग्जाम के बारे में बताऊंगा। तो आइए जानते हैं basic registration के बारे में। तो 2019 से एम्स ने basic registration की फैसिलिटी स्टार्ट कर रखी है, यानी कि जिन कैंडिडेट्स ने 2019 या 2020 में basic registration कर रखा है उनको दोबारा से basic registration करने की आवश्यकता नहीं है। वो डायरेक्ट कोड जनरेट करके फाइनल registration कर सकते हैं। एम्स का registration तीन स्टेप में होता है। सबसे पहले basic registration होता है, उसके बाद जनरेशन ऑफ कोड होता है और इसके बाद थर्ड स्टेप होती है वो होता है फाइनल registration. Basic registration में आपकी बेसिक डिटेल्स फिल की जाती हैं, जैसे एड्रेस वगैरह हो गया, आपके फ़ोटो, साइन, थंब इम्प्रेशन हो गया। इसके बाद में जनरेशन ऑफ कोड में एक कोड जनरेट होता है जो यूनिक होता है, आपके हर स्टूडेंट के लिए अलग-अलग ये कोड होता है। इसके बाद फाइनल registration में फीस पेमेंट होती है, एग्ज़ाम फीस पेमेंट होती है, उसके बाद में क्वालिफिकेशन फिल होती है इसमें, और लास्ट में इसमें सिटी चॉइस होती है, यानी कि आपको एग्ज़ाम सेंटर कौन सा लेना है वो इसमें चॉइस होके फाइनल registration कंप्लीट होने के बाद आपका registration हो जाता है एम्स के लिए। तो आइए एक बार इन कोर्सेज की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और शेड्यूल के बारे में जानकारी ले लेते हैं। इसके बाद में हम जानकारी लेते हैं कि आपने basic registration कैसे करना है। अगर आपने basic registration पहले कर रखा है, उसके registration आईडी या पासवर्ड आप भूल गए या कहीं खो गए हैं तो आपने कैसे रिट्राइव करना है। तो सबसे पहले हम इसके शेड्यूल के बारे में जानकारी लेने के लिए AIIMS exams dot A C dot in पर visit करेंगे। यहाँ पर नोटिस लिखा है, एडमिशन नोटिस, ये तीनों कोर्सेज के लिए, तो इस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले बीएससी ऑनर्स नर्सिंग के लिए ये लिखा हुआ है कि कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। तो जिन कैंडिडेट ने ट्वेल्थ क्लास पास कर रखी है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के साथ में, और जो जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी कैटेगरी हैं उनको 55% यानी कि 55% इसमें एग्रीगेट मार्क्स चाहिए ट्वेल्थ की एग्जाम के अंदर। इसके बाद में जो एससी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं वो 50% मार्क्स होने चाहिए एग्रीगेट इन सब्जेक्ट्स के अंदर, यानी कि इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इन चारों सब्जेक्ट में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए S C S T category के लिए और फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। इसमें हम एलिजिबिलिटी की बात करें बीएससी पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए तो इसमें टेन प्लस टू पास होना चाहिए। ईडब्ल्यूएस जनरल और ओबीसी के लिए फोर्टी फाइव परसेंट और एससी एसटी के लिए, सॉरी एससी एसटी के लिए फोर्टी फाइव और फिफ्टी परसेंट होना चाहिए जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी कैटेगरी के लिए। इसके अंदर कुछ कोर्सेज हैं जिनमें मैथमेटिक्स भी एलिजिबल है, मैथमेटिक्स के कैंडिडेट भी, लेकिन कुछ कोर्सेज हैं जिनमें बायोलॉजी के कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं। मैं आपको सेपरेट वीडियो बना के बता दूंगा कि कौन-कौन से पैरामेडिकल कोर्सेज में मैथमेटिक्स के कैंडिडेट एलिजिबल हैं और कौन से में बायोलॉजी के कैंडिडेट एलिजिबल हैं इसमें। अब बात करें हम पोस्ट बेसिक की, बीएससी नर्सिंग पोस्ट बेसिक, तो जिन्होंने, जिन कैंडिडेट ने जीएनएम कोर्स पहले कर रखा है वो इस कोर्स के लिए एलिजिबल हैं। ट्वेल्थ क्लास पास होना चाहिए, वो भी कंडीशन इसमें है। टेन प्लस टू कैटेगरी से, ये सॉरी टेन प्लस टू हो सकते हैं आप। आ, इसमें जीएनएम कोर्स अनिवार्य है। तो ये तो हो गई इनकी क्वालिफिकेशन। अब बात करें हम basic registration और इनके शेड्यूल के बारे में, तो जो basic registration है वो स्टार्ट हो चुका है ट्वेल्व मार्च ट्वेंटी वन से और ये छः अप्रैल ट्वेंटी वन तक रहेगा, यानी कि शाम पाँच बजे छः अप्रैल को ये क्लोज हो जाएगा basic registration. अभी इसमें स्टेटस का पता लग जाएगा कि आपका basic registration एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है, वो 9 अप्रैल को पता लग जाएगा, क्योंकि कभी-कभी फोटो साइन थंब इम्प्रेशन में कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो ये एक्सेप्ट नहीं होता है। तो आपको आपका स्टेटस पता लग जाएगा 9 अप्रैल को। आपके registration लॉगिन में लिखा होगा कि आपका registration है वो एक्सेप्ट हो गया है, अगर एक्सेप्ट नहीं हो गया है तो क्या कमी है उसमें ये आपको बता दिया जाएगा। इसके बाद में आ, जो कमी है वो आप 9 अप्रैल से 15 अप्रैल तक पूरी कर सकते हैं। इसके बाद में, उसके बाद में फाइनल स्टेटस का हमें पता लग जाएगा 20 अप्रैल को कि आपका जो basic registration है वो एक्सेप्ट हुआ है या नहीं, क्योंकि आपने जो कमियां थी वो पूरी कर दी, उसके बाद एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है वो आपको 20 अप्रैल को पता लग जाएगा। इसके बाद इस 21 के लिए प्रोस्पेक्ट है वो 26 अप्रैल 21 को आ जाएगा, यानी कि 26 अप्रैल 21 को इसके प्रोस्पेक्ट जारी हो जाएगा। इसके बाद में आपको जन कोड जनरेट करना है, इसके बाद में फीस का पेमेंट करना है, क्वालिफिकेशन डिटेल भरनी है और इसके बाद में सिटी चॉइस करनी है। ये डेट है ट्वेंटी सेवन अप्रैल ट्वेंटी वन से लेके थर्टीन मई ट्वेंटी वन शाम पाँच बजे तक, यानी कि जो फाइनल registration और कोड जनरेट है वो थर्टीन मई तक आप कर सकते हैं। इसके बाद इसका फाइनल स्टेटस यानी कि आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है वो नाइनटीन्थ मई ट्वेंटी वन को पता लग जाएगा। अगर इसमें कोई कमी है, यानी कि आपके इसमें कोई कमी रह गई है, तो ये आप इसको दोबारा से आप डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेज सकते हैं। और ये डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेजने के लिए आप ट्वेंटी मई तक इसको आप भेज सकते हैं, सॉरी ट्वेंटी फाइव मई तक आप इसको भेज सकते हैं। कोई डॉक्यूमेंट्स में आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगाना है, यानी कि कोई कुछ कमी रह गई है, तभी आपको इसमें फाइनल registration में कोई कमी रहने से, रिजेक्ट होने से ही आप ये डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने हैं, वो 25 मई तक आप कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपका एक्सेप्ट हो जाता है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, फाइनल registration एक्सेप्ट होने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर एक्सेप्ट हो जाता है तो आपको कोई किसी प्रकार के डॉक्यूमेंट्स भेजने की ज़रूरत नहीं है इसमें। इसके बाद में बीएससी नर्सिंग के लिए एडमिट कार्ड दो जून 2021 को आ जाएंगे और जो बीएससी पोस्ट बेसिक है और पैरामेडिकल है उनके तीन जून को आ जाएंगे एडमिट कार्ड। इसके बाद में जो एग्ज़ाम डेट है वो बीएससी नर्सिंग के लिए फोर्टीन्थ जून मंडे को है। इसके अलावा जो पोस्ट बेसिक है और पैरामेडिकल कोर्सेज हैं उनका ट्वेंटी सेवन जून संडे को एग्ज़ाम होगा। इसमें नीचे जो नोट लिखा है वो यही लिखा है कि जिन्होंने पहले registration कर रखा है और जिनका basic registration 2020 सेशन में एक्सेप्ट हो रखा है, एलिजिबल थे, उनको सिर्फ डायरेक्ट कोड जनरेट करना है और फाइनल registration करना है, उनको दोबारा से basic registration करने की ज़रूरत नहीं है। और आप इसकी वेबसाइट चेक करते रहें, जो भी डिटेल होगी वो सारी इसकी वेबसाइट पर आपको मिलेगी। अब मैं आपको यहाँ बताऊं कि आपने basic registration कैसे करना है। तो AIIMS exams dot A C dot in पर जैसे ही आप visit करोगे, एकेडमिक कोर्स पर आपने क्लिक करना है। इसके बाद बीएससी ऑनर्स बीएससी पोस्ट बेसिक, इन तीनों में से किसी भी एक कोर्स पर आप क्लिक कर दो, क्योंकि तीनों का basic registration एक ही होता है। मान लो आप बीएससी ऑनर्स नर्सिंग का कर रहे हैं तो इसमें इस पर क्लिक कर दो। अगर आप पैरामेडिकल का कर रहे हैं तो पैरामेडिकल पर क्लिक कर सकते हैं, या पोस्ट बेसिक पर कर रहे हैं तो पोस्ट बेसिक पर क्लिक कर दें, या फिर किसी पर भी क्लिक करके basic registration कर सकते हैं। प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसमें proceed basic registration form UG courses लिखा है। अगर आपने न्यू registration करना है, अगर आपने पहले registration कर रखा है तो इसमें एप्लीकेशन लॉगिन जोन लिखा है। इसमें registration आईडी, पासवर्ड डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं। इसमें मैं यहाँ पर basic registration पर क्लिक करता हूँ, न्यू basic registration पर। तो जैसे ही न्यू basic registration पर क्लिक करेंगे आपके लिए एक फॉर्म ओपन हो जाएगा इसमें। इसके बाद अगर आपने आ, ये registration पहले कर रखा है और लॉगिन आईडी या फिर registration आईडी आप भूल गए हैं, पासवर्ड भूल गए हैं, तो फॉरगेट योर लॉगिन डिटेल्स पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे रिकवर योर पासवर्ड का विंडो ओपन होगा। इसमें आपने अगर आपको registration आईडी याद है तो डाल सकते हैं, अगर वो भी भूल गए तो date of birth, mobile number, email ID डालकर इंटर कैप्चा डालकर सबमिट करेंगे तो आपके मेल पर registration आईडी और पासवर्ड आ जाएगा। उसके बाद आप लॉगिन कर सकते हैं इसको। तो इस प्रकार से जिन्होंने पहले कर रखा है वो लॉगिन कर सकते हैं। अब आपने यहाँ पर basic registration कैसे फिल करना है फॉर्म को, तो जो click here for new registration पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे ये तीन स्टेप में फॉर्म फिल होगा। सबसे पहले बेसिक डिटेल्स हमें भरनी पड़ेगी, फिर अपलोड इमेज में फोटो, सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन, लेफ्ट थंब आपको स्कैन करके डालना होगा। उसके बाद में इस basic registration का प्रिंट लेना है। इसके बाद में यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे प्रोसीड का ऑप्शन आएगा। प्रोसीड के ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस प्रकार की डिटेल आपको दिखाई देगी। फिर आपने प्रोसीड पर क्लिक करना है और ये जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करेंगे ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपने पर्सनल डिटेल फिल करनी है, अपना नेम फिल करना है, फुल नेम फिल करना है, फादर नेम, मदर नेम डालना है। इसके बाद में डेट ऑफ बर्थ डालनी है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद में कंफर्म डेट ऑफ बर्थ डालनी है। इसके बाद जेंडर डालना है। इसके बाद डोमिसाइल आपने चूज करना है, कैटेगरी चूज करनी है और आईडी प्रूफ चूज करना है। इसमें आईडी प्रूफ में Aadhaar, driving licence, PAN card, passport, voter ID और ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड हो सकता है इसमें।
इसके बाद में आपने ईमेल आईडी डालना है, मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद में आपने परमानेंट और कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस डालना है। अगर आपका दोनों सेम है तो ये चेक बॉक्स है, इस पर आपने क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से आप एड्रेस फिल कर दें। इसमें एड्रेस फिल करने के बाद में इसमें इंस्ट्रक्स इसमें एड्रेस फिल करने के बाद में नीचे आपने प्रोसीड करना है। चेक बॉक्स पर क्लिक करके generate registration ID and password पर क्लिक करना है। तो जैसे ही डिक्लेरेशन पर क्लिक करके ये इस पर जनरेट registration आईडी और पासवर्ड पर आप क्लिक करेंगे, आप नेक्स्ट स्टेप में फोटो सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन अपलोड के लिए आप नेक्स्ट स्टेप में पहुंच जाएंगे। इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, आपको इमेज कैसे अपलोड करनी है, सिग्नेचर कैसे अपलोड करनी है और थंब इम्प्रेशन कैसे अपलोड करने हैं, ये सारे के सारे इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। तो इस प्रकार से आप इसमें स्कैन करके कंप्यूटर से स्कैनर से स्कैन करके इसमें आप अपलोड कर सकते हैं। आप मोबाइल से भी स्कैन कर सकते हैं। एक वाइट पेपर पर अपना फ़ोटो रख के, सिग्नेचर रख के और थंब इम्प्रेशन लगा के स्कैन करके आप इसके साथ में लगा सकते हैं। तो ये basic registration आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद में आप प्रिंट ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी एम्स के basic registration के बारे में। बाकी जानकारी मैं आपको इसके जो सीट मैट्रिक्स है, ट्यूशन फीस है, कौन से कोर्स की क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कौन-कौन से कोर्सेज हैं, इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में पूरी जानकारी दे दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।